21 जून अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। योग की साधना शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक कल्याण की दृष्टि से एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकती है। योग स्वयं के लिए भी और योग समाज के उन्नयन के लिए भी हो सकता है। योग साधना में आसन Pranayam यह एक अंग योग का हो सकता है या दो अंग हो सकते हैं। इसके अलावा हमारे भारतीय साहित्य में योग को बहुत ऊंचा स्थान दिया गया है। Jain Acharya श्री Hemchand ने बताया है, मोक्षोपायो योगो ज्ञान श्रद्धान चलनात्मक है, कि जो मोक्ष का उपाय है वह योग है। सर्व दुख मुक्ति का जो उपाय है वह योग है, और वह है सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र। दुनिया में योग का अपना महत्व हो सकता है। हम योग के साथ मेडिटेशन, ध्यान को भी महत्व देने का प्रयास करें और हम योग में स्वाध्याय, जप आदि को भी जोड़ सकते हैं और इसके साथ अहिंसा, सत्य, अचौर्य, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह, इनकी साधना भी योग साधना है। शरीर, वाणी, मन और इंद्रियां, इन चारों का संयम करने की साधना भी अपने आप में योग साधना होती है। तो यह योग एक व्यापक चीज है और यह 21 जून का दिन जो योग दिवस के रूप में स्थापित हुआ है, इस निमित्त से बहुतों को योग से जुड़ने की और योग साधना करने की, योगाभ्यास करने की प्रेरणा मिल सकती है। हम योग के व्यापक संदर्भों को समझें और अहिंसा, सत्य, अचौर्य, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह की साधना, जिस इधर शरीर, वाणी, मन और इंद्रियों को संयमित रखने की साधना करें तो योग साधना का महत्व और उपयोगिता बहुत ज़्यादा सिद्ध हो सकती है। ओम अरहम।